हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं Ace of Cups and Light. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज़ की बात करते हैं। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। कहीं देखिए एक नई बिगनिंग या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं, और ये नई बिगनिंग कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सक्सेस, सेटिस्फेक्शन ही आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग होती है तो ये नई बिगनिंग सबके लिए थोड़ी थोड़ी डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए सिंपली नए काम करने का तरीका हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नए लोग हो सकते हैं, नया कोई कुलीग हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नई टीम, नया प्रोजेक्ट, नई जॉब, नई जगह, या फिर से मैं कहूँगी कोई भी नई चीज़ या तो आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं। और काफ़ी ये नई चीज़ अगेन एक हैप्पीनेस, एक जॉय लेकर आ रही है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप कंफ्यूज हो रहे थे तो कहीं उसी से ही रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी भी रहती हुई दिख रही है। किसी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, तो उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक सक्सेस, एक विक्ट्री मिलती हुई दिख रही है। जो भी लोग आपके आसपास हैं उनकी तरफ से एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन भी इस वीक मिलता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं वाइज काउंसलर एंड बैलेंस। तो देखिए, सबसे पहली बात बैलेंस का कार्ड कहता है कि कोई भी चीज़ पीछे अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे थे या फिर ज़रूरत से कम कर रहे थे, उसमें एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं या फिर एक बैलेंस आ रहा है। और देखिए, जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप ओवर लविंग, ओवर केयरिंग हो रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर एक्शन, ओवर इनिशिएटिव किसी चीज़ को लेकर कर रहे थे। तो देखिए, जो चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, बैलेंस का कार्ड सिंपली एक बैलेंस अपनी एनर्जीज़ में या फिर पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड किसी एरिया में लाने की बात करता है और कुछ ऐसा ही या तो हो रहा है या फिर आप चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी वाइस काउंसलर का कार्ड कहता है कि किसी से गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग आप ले रहे हैं या फिर किसी को गाइडेंस, काउंसलिंग, एडवाइस आप दे रहे हैं और जो भी एल्डरली लोग हैं आपकी लाइफ में उनसे आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं या फिर उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि स्पिरिचुअल, रिलीजियस एक्टिविटीज़ में आप अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हैं, उनमें आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आप चाह रहे हैं या फिर एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी आ रही है। और कुछ के लिए देखिए ये भी हो सकता है कि आपके घर में कोई स्पिरिचुअल इवेंट हो रहा है या फिर आप कोई स्पिरिचुअल रिलीजियस इवेंट अटेंड कर रहे हैं। और देखिए, वाइज काउंसलर का कार्ड कहीं नॉलेज की भी बात करता है, तो किसी पर्सनल लाइफ के एरिया से रिलेटेड और नॉलेज या तो आप गेन कर रहे हैं या फिर अपनी किसी स्किल को भी आप अपडेट करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए ब्लॉसम का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में अच्छी हैं आप उनको फुल्ली इंजॉय करें और जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, उनको आप let go करें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए सेक्रल चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ऑरेंज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।